नमस्कार दोस्तों नहों साक्षी और आप देख रहे हैं इंदुस्तान नाइन्यूस इस वक्त सहरनपूर में मौजूद हो और हमारे साथ गुजर समाज के कुछ लोग भी मौजूद है बहुत टाइम से एक मुद्दा चल रहा है गुजर समाज को लेकर अभी एक मुद्दा और नया चीड़ गया यह पिर्थवी राज जो मूवी आने वाली है इसको लेकर अभी कुछ लोग है जो गुजर समाज के ही है यह कुछ अपना विचार रखना चाहते हैं कि जो गुजर का इतिहास है वो किस तरह का रहा है और यह भाया बोल रहे थे कि उनके गुजर का इ अगर उणने जो उनका कहना है कि उन्हें गुरुजर समराड प्रथिवराज चॉ-पर थोड़ी RPeople प्रीच करके उनसे पहुचना चाहता हूँ जो प्रिद्रवाज पूरोज थे तीन पीड़ी पहले विसल का इंके मांडल ने चॉख के आन्पारी दुनिया जानती है व समा सबी लोग पन्याधाय से परीचित है जिनकी वजेसे जो महाणवा परताप थे उनके पती का नाम सूर जमल चोहां था तो उस टाइम पे भी चोहान थे 1580 में भी 1180 में और जब 911 में देवनाराण चोहान का जना हुआ उस टाइम पे भी चोहान थे तो ऐसा कैसे हो सकता है कि देवनारण चोहान तो गुजर है और जो उनके दूसरे भाई है पृत्वराज चोहान वो दूसरी काश्टिम हो गए और जो दूसरा समाज है जो कहते हैं कि हम पृत्वराज चोहान के वनसेज हैं मैं उनके लिए सिर्प एक बात कहूंगा जो भारत प्रित्वराज विजय जो उसमें उनकी जाती लिख्वी है और हमारी यही मांगे कि मूवी में उनकी जाती वही दिखाई जाए आपने बुजूर्ग लोगों से बात की है और यह तो जब हमने इतियास को पढ़ना स्टार्ट किया तब हमें पता चले ही किताबों में हमारे मह पुछ औरी पढ़ाया जा रहा है मैं आपको छोटी से बात बताता हूं जो गुजर है सत्रे समाज है और इनके यहां पे भाटों का बहुत बड़ा योगदान है जो भाट होते है राव भाट वहमारी वनसावली लिखते हैं स्टार्टिंग से लेकि आखरी तक भाट हमारे पुरा रिकोर्ड प्रित्वरा चोहन तक का अवेलेबल है और एक बात में आपको और बता दू यहां पे जहांके राजय थे प्रित्वरा चोहन अजमेर वहां पे भी बावन चोहन गुजरों के गाउं आज भी है देखिए अभी मुद्दा तो है काफी टाइम से चला हुआ है लेकिन राजपूत कहीं नहीं दीकरे इस मामले में गुजर है वो काफी ज्यादा रोस में है वो इसलिए दिखाए नहीं दे रहे हैं अगर वो सामने आएंगे तो उनको सबूत दिखाने पड़ेंगे और उनक इतने भी जो प्रित्विराज चौहान थे उनके दरबारी कभी हुए जन नायक आज से हजार साल पहले जो उनने किताब लिखे प्रित्विराज विजे तो उसमें उनको साब साब गुर्जर लिखा कहीं पर राजपूत समाज का उसमें नाम नहीं है सहरनपूर से कितना समर्थन मिलने वाला है काम किया जाएगा dogаю हो जाती हैं तो उसके बाद क्या होने पैली बाइसने नहीं होगी तो हमें लिखित में चião है कि exclusive और दिखाया जाएगा वरना बोलोग हम सोच रहेंगी गुर्जर समाजस्तान तरहेगा तो उनको एक बार राजिस्तान के गुर्जर आरक्षन देख लेना चाहिए उनको पता लग जाएगा जो गुजर एक सरकार को जुका सकते हैं यह तो फिर भी एक कमपणी है इसकी तो हैसियती क्या है गुजरों में और राज़पूत में लड़ाई ना हो जाये इस लड़ाई के साथ हमारे लड़ाई गुजर कर दिया तो अगर लाजपूत के अपने वहाँ पे सबूत दिखाने चाहिए और सबूत के अधार पर फैसला नहीं होना चाहिए जिस तरह से आप सबूत दिखा रहे हैं अगर राजपूत भी सबूत दिखाने लगे हम उनका स्वागत करते हैं अगर उन लोग के पास सबूत हैं तो दिखाए नाम है पिछले तीन साल से प्रेस कॉन्फर कॉन्फरेंस कर रहे हैं हम उसके लिए तेयार है नाम क्या बताया आपने कुवर विराट तवर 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 जी इसके अलावा में आप से कोशन और पूछना चाहँगे इसके साथ एंड करूँगे मैं एक व्यक्ति ने बताया था मुझे कि राजपूत गुजर समा से भ जूर्ग थे काफी असी के लगभग एज थी उनकी और उसके अलावा भी कहीं लोग मौजूद थे महां पर तो उन्होंने बोला कि हां हमने राजपूती पड़ा था थे वो गुजर समा से वह इस वज़े से हो सकता है इस तरह मैंने आपको बताए कि जो भारत का मुसलिम सम स्री राम को अपना पूरवज मानता है लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि स्री राम मुसलिम हो जाएंगे तो एक महापुरुस के बहुत सारे वन से जरूर हो सकते हैं अधर काश्ट में भी हो सकते हैं चोहान गोतर इस्तमाल किया जाता हो लेकिन उसकी वज़े से प्रित्वरा काशी गाओं ही नहीं है अजमेर में भी बावन गाओं है जैसे मैंने आपको बताया और राजिस्तान के बहुत बड़े एरिया में चोहान गुर्जर अभी भी निवास करते हैं धन्यवाद